तो दोस्तों आज की इस वीडियो हम जानने वाले हैं जो ऑनलाइन एग्जाम होता है उसे हम कैसे कंडक्ट करें। तो दोस्तों ये वीडियो उन दोस्तों के लिए बनाई है मैंने जिन्होंने ऑनलाइन एग्जाम आज तक कंडक्ट नहीं किया है या फिर ऑनलाइन एग्जाम देने से घबराते हैं। जैसे कि सपोज करो सबसे पहले जो हमारा एग्जाम होता है वो ट्रिपल सी का होता है, वो एग्जाम भी नहीं दे पाते बच्चे क्योंकि उन्हें ट्रिपल सी का फॉर्म भर दिया और ट्रिपल सी कुछ नॉलेज नहीं है, या फिर अदरवाइज कोई सा भी एग्जाम ऐसा जो आपको कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम देना है वो आप एग्जाम कैसे देंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले आपको जो एग्जाम देना है आपको ऑनलाइन एग्जाम, तो उसका जो डैशबोर्ड है उसका इंटरफेस कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले लॉगिन आता है, तो यहाँ पर कीबोर्ड वाले पे हम जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर रोल नंबर प्रोवाइड कराया जाएगा वो आपको यहाँ पर फिल करना पड़ता है। फिल करने के बाद में यहाँ पर आपको जो पासवर्ड वहीं से मेंशन किया जाएगा, एक पासवर्ड जो आपका इंस्टीट्यूट है वो पासवर्ड आपको यहाँ फिल करना पड़ेगा। आप ये पासवर्ड डालेंगे। इसके बाद में आपको यहाँ पर देखिए, देखिए दोस्तों यहाँ पर जो लॉगिन आईडी है उसमें आपको रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर रोल नंबर और यहाँ पर पासवर्ड डालने के बाद में साइन का ऑप्शन आता है, ये साइन करना पड़ेगा। और यहाँ पर आप साइड में देख रहे हैं यहाँ पर आपका फोटो प्रदर्शित होगा। हम यहाँ पर साइन करते हैं। अब यहाँ पर देखिए साइन इन होने के बाद में कुछ लोडिंग होंगे फीचर्स। अब यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन है। सबसे बाद में पहले देखिए यहाँ व्यू, व्यू इन जो ऑप्शन है यहाँ पर देखिए दो लैंग्वेज मिलेंगी हमेशा, इंग्लिश और हिंदी। आप यहाँ पर अगर इंग्लिश में एग्जाम कंडक्ट करना चाहते हैं तो इंग्लिश, अगर हिंदी में करना चाहते हैं तो हिंदी। यहाँ पर आप हिंदी कर देते हैं। यहाँ पर आपके सामने सामान्य अनुदेश, यहाँ पर जो है आप अपने निर्देश पढ़ेंगे तो इस कर्सर की सहायता से नीचे तक अपने निर्देश पढ़ेंगे। देखिए समथिंग सारे निर्देश पढ़ लेंगे। इसके लिए आपको पंद्रह मिनट का टाइम मिलेगा। नेक्स्ट करते हैं हम। यहाँ पर देखिए अब ऑप्शंस आते हैं। यहाँ पर चूज योर डिफॉल्ट लैंग्वेज, यहाँ पर आपको अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करनी पड़ेगी। यहाँ पर चाहे हिंदी करें या फिर इंग्लिश करें। अगर एग्जाम आपका कई भाषाओं में है तो यहाँ पर और भाषाएं भी देखने को मिलेंगी, ना तो दो भाषा हमेशा मिलेंगी, इंग्लिश और हिंदी। यहाँ पर हम हिंदी कर देते हैं। और ये देखिए यहाँ पर जो डिक्लेरेशन है उस पर टिक करेंगे कि मैंने निर्देश पढ़ लिए हैं और यहाँ पर I am ready to begin यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। अगर देखिए आपका एग्जाम देने में टाइम होगा वहाँ पर जो रियल एग्जाम चलेगा तो वहाँ पर यहाँ पर टाइम दिखा देगा कि इतने टाइम बाद आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर हम देख रहे हैं तो यहाँ पर देखिए हमारी विंडो ओपन हो चुकी है और यहाँ पर हमारा जो क्वेश्चन है वो भी यहाँ पर आ चुके हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आया, आमतौर पर ओएस कंप्यूटर संक्षेप का मतलब है। तो आप देख रहे हैं ओएस, यहाँ पर आपको चार ऑप्शन है, ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑप्टिकल सेंसर, महत्व का आदेश, ओपन सॉफ्टवेयर। तो यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन भी आपको सही लगता है आंसर वह उस पर टिक करेंगे। टिक करने के बाद में यहाँ पर हम सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था वो हमने कंप्लीट कर दिया है, ये हमारा क्वेश्चन हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए इस श्रृंखला को देखें, सात, दस, आठ, ग्यारह, नौ, बारह, आगे क्या संख्या आनी है। यहाँ पर बारह के बाद में जो संख्या आएगी आपको इन संख्याओं में से ये जो चार ऑप्शन हैं इनमें से एक देखना है और वो संख्या लिख देनी है। अब यहाँ पर आप कोई सी भी संख्या ले लीजिए, यहाँ सब यहाँ पर दस ले लेते हैं। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट कर देते हैं, ये देखिए तो ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो जाता है। अब ये देखिए पंद्रह अगस्त, अगस्त को कौन सा दिन आएगा, यहाँ पर चार ऑप्शन हैं। और हम यहाँ पर mark for review and next कर देते हैं तो यहाँ पर हमारा मार्क में चला जाता है, मार्क में चला गया। अब यहाँ पर देखिए चौथा क्वेश्चन आया, उस पर भी टिक करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। अगर हम यहाँ पर ये क्वेश्चन है बेमेल को चुने, इसे एक बार ऐसे छोड़ देते हैं। अब आगे फ्री वाला क्वेश्चन छठा नंबर का सोल्व करते हैं इस क्वेश्चन को हम। क्वेश्चन करने के बाद में सेव एंड नेक्स्ट कर देते हैं, सारे क्वेश्चन कर देते हैं एक बार में। देखिए जल्दी जल्दी हम क्वेश्चन करने के बाद में आपको बताते हैं अब क्या करना है। ये हम फटाफट कर देते हैं। ये जो है आपको एक डेमो दिया जा रहा है, इस तरह से आपको एग्जाम कंडक्ट करना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए कंप्रेशन है आपके सामने, तो यहाँ पर इस साइड में कंप्रेशन कंप्लीट पैराग्राफ आपको दे दिया जाएगा। ये पैराग्राफ पढ़ने के बाद में यहाँ पर जो है आपके क्वेश्चन, क्वेश्चन और आंसर सारे मिलेंगे। अब इनमें से आपको एक आंसर चॉइस करना है और सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पर आपके जो है क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। अब सबसे पहले हमने मार्क एंड रिव्यू में छोड़ा था एक क्वेश्चन, यहाँ पर देखिए ये इस पर हम टिक करेंगे तो वही क्वेश्चन जो हम मार्क ऑफ रिव्यू में छोड़ा था, इस क्वेश्चन पर टिक करने के बाद में ये क्वेश्चन हमारा आ जाएगा। इसे हम सोल्व करेंगे अगर हमें टाइम मिलता है तो। सोल्व करने के बाद में सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए पांचवें नंबर का जो क्वेश्चन था उसे हमने कंडक्ट नहीं किया था, अब इस पर टिक कर देते हैं तो पांचवें नंबर का क्वेश्चन हमारे सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर हम चॉइस कर लेते हैं और सेव एंड नेक्स्ट कर देते हैं, कर दिया। अब यहाँ पर देखिए आमतौर पर ओएस कंप्यूटर संक्षेप का मतलब है, अगर हम क्लियर करना चाहते हैं इस ऑप्शन को तो यहाँ क्लियर रिस्पॉन्स कर देंगे। तो इसका मतलब यह है जो हमने क्वेश्चन किया था अब हम इसे नहीं करना चाह रहे, क्योंकि हमें लग रहा है ये क्वेश्चन हमारा गलत हो जाएगा और निगेटिव मार्किंग से बचने के लिए हम क्वेश्चन को छोड़ रहे हैं ऐसे रिक्त। क्योंकि अगर निगेटिव मार्किंग का प्रावधान है आपके एग्जाम में, अगर आपका क्वेश्चन गलत हो जाता तो जितना भी निगेटिव मार्क मिलने हैं आपको, जो आयोग है अपने आप से एक गठित करता है कि एक बटा तीन या फिर एक बटा चार का जो माइनस मार्किंग है वो आपको मिलेगा। अगर आपको पक्का कंफर्म है तो यहाँ पर आप लगा देंगे कि हाँ हमारा यही आंसर सही है और सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। यहाँ पर आपको ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन हमारा गलत है तो क्लियर रिस्पॉन्स पर जाकर यहाँ पर आप इस क्वेश्चन को क्लियर कर सकते हैं।
अब जैसा हमने सारे क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए तो यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट करके देख लीजिए। अगर कोई क्वेश्चन रहा हुआ है तो सबसे पहले तो यहीं पर दिख जाएगा। जैसे सातवें नंबर का क्वेश्चन रहा हुआ है, इस पर टिक करेंगे और यहाँ पर हम अपना आंसर सोल्व करके कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया, जो पूरा पेपर था हमने कंप्लीट कर दिया। अब यहाँ पर आपके सामने सबमिट का ऑप्शन आ रहा है। तो जब एग्जाम का टाइम आपका क्लियर होएगा, जैसा अगर आपका एक घंटे का एग्जाम है तो एक घंटे के बाद या तो ये ऑटोमेटिक सबमिट हो जाएगा या फिर यहाँ पर आपको डिस्प्ले पे टाइम शो होने लगेगा और यहाँ पर आप सबमिट कर देंगे। यह हर एक आयोग अपने अनुसार बताता है। अब यहाँ पर देखिए टाइम एंड लेफ्ट, आपको यहाँ पर टाइम चलता रहेगा कि आपका इतना समय और बकाया बचा है, इसका आप ध्यान देंगे। यहाँ पर सबसे पहले आपका फोटो होना चाहिए, देखिए यहाँ पर, और यहाँ पर आपका नाम, आपका फोटो और नेम, ये आप जब एग्जाम दे में तो ज़रूर से ज़रूर मैच कर लें एक बार, आपका फोटो और आपका नाम सही होना चाहिए। अगर दोस्तों अब भी आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो कमेंट करके मुझसे पता कर सकते हैं, मैं आपके हर एक कमेंट का आंसर देता हूं। अगर समझ में ना आए तो मुझे कमेंट करें, मैं बताने के लिए सदैव तत्पर रहूँगा और ऐसे ही वीडियो बनाता रहूँगा मैं। मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thank you watching this video.